लास्ट जो बारा अक्टूबर को सुनवाई हुई थी कोट ने जितना भी ऑफीसर्स थे जिनकी नेगलीजेंसी के बज़े से उस बेटी के साथ जो क्राइम हुआ उसको वो रोक नहीं पाए उसके बाद जिस तरीके से रात में अंतिम संसकार किया गया तो कोट ने उनको फट क्योंकि आज सस्पेंशन है कल वो फिर बाहाल हो जाएंगे और फिर ऐसा क्राइम करेंगे अगर अक्टूल में कोट ने यह मैटर जो है वो स्वा मोटो कॉगनिजन्स लिया है तो उसका कुछ आउटपुट निकले इनका टर्मिनिशन हो तो शाहिए एक मैसिज कनवे कर पा लिए सुपमानिय सर्बोच नियाले ने डायरेक्शन दिया और वो सिक्योर्टी उनको मिल गई है क्या यह सिक्योर्टी उनको लाइप टाइम मिली रहेगी क्योंकि जिस एरिया से यह लोग आते हैं वहां पर एक्क्यूज की जो फैमली है वो काफी इंफ्लेंसिव फैमली ह दिया जाए उसके अलावा माननीय उत्तरप्रदेश के चीफ मिनिश्टर योगी आदितनात जी ने विक्टिम जो पीड़ता थी उनके फादर को यह कमिटमेंट किया था कि एक परसंट को सिरकारी नोकरी दिलवाएंगे लेकिन वो आश्वासन पर अभी तक कोई भी काम नह हमारी दिमांड है उसके अलावा एक और इंपोर्टेंट डिमांड है वो है हमें चाहिए विमिन सिक्यूर्टी गॉरंटी अदनियम जिसमें पूरे देश की हर दरीके का जो क्राइम होता है चाहिए वो डॉमिस्टिक वाइलेंस हो डौरी डैथ हो या रेफ मेंटर हो या हर ना तो मेंटली स्ट्रॉंग है सोसाइटी की सिक्यूर्टी रीजन के वज़े से ना वो फिनांसली स्ट्रॉंग है क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन परिवार के इंदर है ना वो किसी भी तरीके से स्ट्रॉंग नहीं है जो परसन स्ट्रॉंग नहीं है अगर उसको आप कानून बना के दे भी देते, उसका implementation वो कैसे कराएगी, अपने लिए fight कैसे करेगी, तो जब भी किसी female के against crime हो, सबसे पहले उसको compensation दिया जाए, जो की काफी finance के रूप में जिसको हम देख सकते हैं, उसके बाद उसको security प्रवाइड करवाई जाए, उसके अलाबा उसको free of cost, legal aid जब भी rape matters होते हैं, एक forensic report आने में 6-6 महीने लगते हैं, तो फिर कैसे false track court case final होगा, कैसे time bound decision आप आएंगे, तो उसके लिए हर राज में कम से कम 10 forensic lab बनाई जाएं, ये सारी चीजों पर बात होगी, और जो भी women against crime हो रहे हैं, उसमें कम से कम 6 महीने के अंदर conviction हो, वो भी appeal जाक decide हो, ना की सिर्फ district court में, और time bound हो, ये सारे हमारे उसमें demand रहेंगे, जो भी महला सुरक्चा guarantee अदनियम है, जे, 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 सुनवाई का time है, दो सबा दो बजे के time होगा, और इसमें उत्तर प्रदेश के जो officers हैं, जिनको जो भी suspend हो चुके हैं, SP हात्रस उनको बुलाया गया है, DM है, ADJ है, उसके अलाबा other officers हैं, और victim side से मैं प्रेजेंट कर रहे हूँ, जिस तरीके से court ने last time सरकार से बहुत सारे सवाल किये थे, जिसका उन्होंने answer दिया, बट orally, क्योंकि उनके पास written में कुछ नहीं था, तो court का कहना है कि अगर आपने उस पीड़ता को रात में dead body को जलाया, तो उसकी बज़े क्या थी, इनका कहना था, law and order fail हो सकता था, तो court ने कहा कैसे, उनका कहना था कि वहाँ पर gathering बहुत ज़ादा थी, तो court ने report मांगी है कि आप मुझे पहले proof दीजिए, कि कितनी gathering थी, क्या वहाँ law and order इतने कम people disturb कर सकते थे, जैसे कि family का कहना है, या हम सब ने देखा और मीडिया ने भी दिखाया, करीब 500 मीटर के surrounding वहाँ पर कोई person नहीं दिख रहा था, सिर्फ family members थे, जिसमें भी 50-60 लोग होंगे, जिनको police ने detain कर रखा था और ज्यादा तर उस point पर जहां पर पीड़ता का दासंसकार किया गया, वहाँ पर कम से कम 200-200 के near about police officers ही थे, तो कैसे ये law and order फेल हो सकता था, ये बड़े questions थे, अब आज court में, जो state government है, वो report submit करेगी, मैं देखती हूँ उस पर कि क्या ये report में बताते हैं, लेकिन जो media में CGJ चली, जो हम लोगों ने देखा, सभी ने, उसके अलावा, ADJ का statement हम सब ने देखा, कि सीमन नहीं पाया गया, इसलिए rape नहीं हुआ, तो ये एक officer, जिसका काम है, security provide करना लोगों को, वहाँ पर जो भी peaceful mouth है, वो disturbed नहीं हो, लेकिन उनके statement के बाद, आपने देखा, वहाँ पंचायते शुरू हो गई, कि rape नहीं किया गया, मेरे बच्चों को falsely फसाया जा रहा, जबकि rape की definition नहीं अलागया, उस पीड़ता के साथ rape हुआ है, उनकी जो forensic report है, उसमें पुष्टी हुई है, उसकी फिर ये किस तरीके के statement दे रहे, तो ऐसे officers के DM का statement देखिए, आप उन्होंने कहा, कि अगर पीड़ता कोरोना से मर जाती, तो आप सोचिए, जब ये statement दे रहे हैं, तो उनके assumptions क्या क्या होंगे, कि ये तो ऐसे परवार है, ऐसे आम नांगरिक हैं, इनके कोई values नहीं है, इनके कोई right नहीं है, हम कुछ भी बो अधिकार है, उसके right का, आर्टिकल 21 का, आर्टिकल 19 का, उसको जीवन जीने का अधिकार है, गर्म मैं माहल में जीवन जीने का अधिकार है, जी, थैंक्यू सोब